JEE advance जिसको बोलते हैं उनका पेपर चल रहा और पेरेंट्स लोग बाहर वेट कर रहे हैं। क्या उम्मीद कर रहे हैं अंकल इस बार?
उम्मीद अच्छा कर रहा है।
कैसा गया पेपर?
अच्छा गया है।
क्या आपका?
मेरा तो अच्छा गया, फ्रेशर।
आप फ्रेशर थे?
हाँ।
क्या लग रहा है आपके जो ड्रीम कॉलेज में मिल जाएंगे?
भगवान देखते हैं।
अच्छा, भगवान देखते हैं। आपको
अपना एफर्ट दे रहा हूँ और क्या चाहिए।
कैसा गया पेपर आपका?
अच्छा गया, पेपर वन था, पहला अटेम्प्ट था।
अच्छा, Best of luck. आपका भी पेपर था?
पेपर ठीक ठाक गया है।
अच्छा, फिर ठीक ठाक गया है।
हाँ।
कैसा गया पेपर आपका?
ठीक है, अच्छा गया।
कौन सा आइटम था ये आपका?
सेकंड।
सेकंड आइटम था। और देखिए आप अच्छे से बता पाएंगे क्योंकि आपने फर्स्ट आइटम भी दिया और सेकंड आइटम दे रहा, तो क्या डिफरेंस लगा?
डिफरेंस कुछ नहीं था, इस बार मद्रास पेपर अच्छा सेट किया था।
लगा जैसे आप रेगुलर बेसिस पे आप टेस्ट देते होंगे और आज मेन टेस्ट दिए तो क्या डिफरेंस लगा?
मतलब ऐसे इजी लगा, मतलब टेस्ट।
अच्छा, इजी लगा।
हाँ,
जो वहाँ टेस्ट देते थे और यहाँ टेस्ट दिए, ये वाला आपको इजी लगा?
इजी लगा, हाँ।
हेलो नमस्कार बच्चों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी JEE advance जिसको बोलते हैं उनका पेपर चल रहा और पेरेंट्स लोग बाहर वेट कर रहे हैं। तो चलिए कुछ पेरेंट्स से मैं बात करता हूँ, किनका एग्जाम था और कब से यहाँ पर वेट कर रहे हैं। क्या नाम हुआ अंकल? क्या नाम हुआ अंकल?
जितेंद्र कुमार।
कौन आपके पेपर कौन दे रहे हैं?
बच्चा।
क्या उम्मीद कर रहे हैं अंकल इस बार?
उम्मीद अच्छा कर रहा है।
अच्छा, क्या लग रहा है इस बार हो जाएगा? कौन सा आइटम था ये?
हाँ, फर्स्ट है।
कौन सा आइटम था? फर्स्ट आइटम है। तो क्या लग रहा है इस बार हो जाएगा, मिल जाएगा?
हाँ, हो जाएगा।
कौन सा ड्रीम कॉलेज कौन है? कभी बात की है बच्चे से?
हाँ।
कभी बात की है बच्चे से?
हाँ, बात किए हैं।
अच्छा, तो क्या बताए कौन सा कॉलेज उनको जाना है?
IIT Delhi में जाना चाहता हूँ।
IIT Delhi. और जिस आपको पता है जो भी JEE mains का तैयारी करते हैं, जो IIT advance देते हैं, तो उनका सपना होता है IIT Bombay, IIT Delhi, कोई IIT college मिल जाए अच्छा सा। अंकल आपके कौन पेपर दे रहे हैं?
मेरा बेटा दे रहा है।
क्या उम्मीद कर रहे हैं अंकल?
उम्मीद है कि होना चाहिए।
अच्छा, इस बार होना चाहिए।
हाँ,
अच्छा, कौन सा अटेम्प्ट है?
फर्स्ट अटेम्प्ट है।
अच्छा, फर्स्ट अटेम्प्ट है। कहाँ से तैयारी किया था?
तैयारी तो सेंट माइकल में था, डॉन बॉस्को से पहले गया था, सेंट माइकल 12th किया है।
अच्छा, आज आप लोग पूरा टाइम दे रहे हैं अंकल अपने बच्चे के लिए करें। इस तरह से पहले भी देते थे क्या?
पहले अभी तो फर्स्ट बार ही मौका मिला है तो पहले कैसे देंगे? मेरा हाँ, तो पहले भी देते थे, ध्यान मतलब ध्यान देते थे, थोड़ा सा केयर करते थे।
जैसे जैसे बच्चे स्कूल में पढ़ते थे, आते थे, रेगुलर बेसिस पे उनका ध्यान देते, अच्छा केयर करते थे।
हाँ।
और बच्चे अभी पेपर आएंगे तो आप लोग पूछे कैसा गया पेपर, और हम भी यही पूछेंगे कैसा गया पेपर। और भी बहुत सारे पेरेंट्स हैं। अंकल कैसे हैं आप? पहले कौन पेपर दे रहे हैं आपके?
ठीक है। अभी मेरा लड़का एक पेपर दे।
क्या उम्मीद कर रहे हैं अंकल?
उम्मीद तो करते हैं कि अच्छा होगा।
उम्मीद तो करते हैं अच्छा हो। कौन सा आइटम है?
अभी फर्स्ट अटेम्प्ट है
अच्छा, फर्स्ट आइटम। कहाँ से तैयारी करवाएं?
ये तो अपने घर पर ही किया है हाजीपुर।
अच्छा, घर से ही सेल्फ स्टडी करके तैयारी किया, ऑनलाइन कहीं ज्वाइन किया होगा?
नहीं, कहीं नहीं।
कहीं नहीं, सेल्फ स्टडी। अच्छा, चलिए बच्चे भी आ रहे हैं बाहर, अब देख रहे हैं एग्जामिनेशन सेंटर के बाहर बच्चे लोग पेपर देकर आ रहे हैं, उनसे भी फीडबैक ले रहे हैं कैसा पेपर गया, इस पर पेपर का लेवल क्या था। हो सकता है बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो जिनका फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट होगा, सेकंड अटेम्प्ट होगा तो वो अच्छे से डिस्क्राइब कर पाएंगे पेपर का लेवल इस बार कैसा था और पिछले बार कैसा रहा। कैसा रहा अंकल?
बहुत अच्छा रहा।
कौन पेपर कौन दे रहे हैं आपके?
मेरा बेटा।
अच्छा, पेपर दे के आ गए। कैसा रहा पेपर?
बढ़िया रहा। कौन सा आइटम था ये आपका?
हम्म।
कौन सा आइटम था?
ये फर्स्ट है पेयरिंग।
अच्छा, अपेयरिंग था। कहाँ से तैयारी किए थे?
ऑनलाइन फिजिक्स वाला।
ऑनलाइन फिजिक्स वाला। जो आप रेगुलर बेसिस पे पेपर देते थे और आज मेन टेस्ट दिए तो क्या डिफरेंस लगा?
वही सेम ही था, रेगुलर बेसिस पे थोड़ा टफ रहता है, जानबूझ के बनाता है।
अच्छा, रेगुलर बेसिस पे, अच्छा रेगुलर बेसिस पे जो पेपर होता है वो थोड़ा टफ होता है, क्योंकि जो मेन एग्जाम दे तो हमको ईजी लगे। तो कैसा लगा आपको, ईजी लगा?
इजी नहीं, JEE advance का जो लेवल रहता है वही लेवल।
अच्छा अच्छा, ये एडवांस का जो लेवल रहता वही था। चलिए बेस्ट ऑफ लक। कैसा गया पेपर आपका? कौन सा आइटम था ये आपका?
अच्छा गया, पेपर वन था, पहला अटेम्प्ट था।
अच्छा अच्छा, पहला आइटम था। तो क्या उम्मीद लग रही है?
उम्मीद तो है हो जाएगी।
उम्मीद तो है हो जाएगी। चलिए बेस्ट ऑफ लक। आपका भी पेपर था?
पेपर ठीक ठाक गया है।
अच्छा, फिर ठीक ठाक गया है।
हाँ,
अच्छा, बहुत आप एक्साइटेड लगने लगता, बहुत अच्छा पेपर गया।
अच्छा तो नहीं गया, 50% बस बना है।
अच्छा, 50% बना JEE advance.
हाँ, मैथ Hard था।
अच्छा, मैथ हार्ड था। कौन सा आइटम था ये आपका?
हाँ, ये फर्स्ट अटेम्प्ट दिया था, पिछला बार सिलेक्ट नहीं हो पाया था, पिछला मेंस में ही हट गया था तो एडवांस के लिए क्वालिफाई नहीं हुए थे।
अच्छा फर्स्ट, अच्छा अच्छा, इस बार JEE advance के लिए आपने क्वालिफाई हुआ है, तो क्या उम्मीद लग रहा?
हाँ, उम्मीद अभी कैसे बता सकते हैं कि हो जाएगा कंफर्म।
अच्छा, वैसे ड्रीम कॉलेज कौन सा आपका है?
सबका जो होता है आईआईटी बॉम्बे।
अच्छा, पेपर देने से पहले एंजाइटी भी फील कर रहे थे?
हाँ, पहले स्टार्टिंग में डर लग रहा था, स्टार्टिंग में धीरे धीरे जैसे स्टार्टिंग में जब किए ना अप्रोच लगा तो फिर उसके बाद होने लगा तो फिर हो गया ख़त्म सब।
अच्छा, सेकंड पेपर के लिए कितने एक्साइटेड हैं?
हाँ, सेकंड पे हो जाएंगे तुरंत फिर, और क्या रेडी होना है फिर से।
अच्छा, फिर से रेडी होना, अभी जाकर थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे, फिर सेकंड पेपर के लिए आ जाएंगे।
हाँ हाँ,
तो क्या लग रहा है इस बार मिल जाएंगे?
अभी हम नहीं कर सकते खुद।
अभी कभी <laughs> नहीं कह सकते कुछ भी, लेकिन उम्मीद है 50% सॉल्व करके आए।
हाँ हाँ, 50% का क्या है
अच्छा, जो अगले साल पेपर देने वाले उनको आप क्या बोलेंगे?
उनको, वही कि लगातार जो क्वेश्चन पे एक्स्ट्रा पर ज़्यादा जोर देना पड़ेगा।
अच्छा, क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ज़्यादा जोड़ना, प्रैक्टिस मैन परफेक्ट, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना वो परफेक्ट होते जाएंगे।
हाँ हाँ हाँ।
चलिए बेस्ट ऑफ लक। कैसा गया पेपर आपका?
ठीक है, अच्छा गया।
कौन सा आइटम था ये आपका?
सेकंड।
सेकंड आइटम था।
हाँ,
और देखिए आप अच्छे से बता पाएंगे क्योंकि आपने फर्स्ट आइटम भी दिया और सेकंड आइटम दे रहा, तो क्या डिफरेंस लगा?
डिफरेंस कुछ नहीं था। इस बार मद्रास पेपर अच्छा सेट किया था, मतलब नॉर्मल लेवल का ही था, कोई बहुत हार्ड नहीं था।
अच्छा अच्छा, इस बार पेपर नॉर्मल लेवल का है।
नॉर्मल लेवल का था।
अच्छा अच्छा, पिछले बार जो पेपर दिए थे और इस बार दिए, तो इसमें जो बच्चे हैं देखिए जो अगले साल देने वाले उनको आप क्या गाइड करेंगे?
मैं यही गाइड करूँगा कि जो बेसिक फार्मूलाज है उस पर कमांड रखो और जितना प्रैक्टिस हो सकता है कर सको।
अच्छा अच्छा, आप रेगुलर बेसिस पे जो टेस्ट देते होंगे अपने कोचिंग में जहाँ पढ़ते थे, और ये टेस्ट दिए तो क्वेश्चन लेवल का बात करें तो क्या डिफरेंस था?
नहीं, सेम ही था, अप्रॉक्स सेम लेवल था।
सेम ही था। कहाँ से आप तैयारी किए?
मैं अभी तो मैं घर से तैयारी किया था, पिछले बार कोचिंग से किया।
अच्छा अच्छा, सेल्फ स्टडी आपने किया।
हाँ, पिछले साल कोचिंग में था मैं।
पिछले साल आप कोचिंग ज्वाइन किए हुए थे। अच्छा, कौन सा ज्वाइन किए हुए थे?
फिर जी।
फिट जी।
हम्म।
अच्छा, टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन किए होंगे।
हाँ, वो क्विजर करके एक आता है, उसका ज्वाइन किया था।
अच्छा, कैसा गया पेपर?
अच्छा था।
कौन सा आइटम था ये आपका?
क्या?
कौन सा आइटम था? फर्स्ट आइटम था या सेकंड?
First, second.
Second item था। और फर्स्ट आइटम और सेकंड आइटम में क्या डिफरेंस लगा?
दोनों ही ठीक था।
दोनों ही ठीक था। यदि पेपर की लेवल की बात करें, इजी था, मॉडरेट था, हार्ड था?
मॉडरेट टू टफ।
मॉडरेट था। कौन सा आपको हार्ड लगा? फिजिक्स केमिस्ट्री में बात करें, मैथ में कैसे क्वेश्चन थे?
बहुत ट्रिकी क्वेश्चन थे।
बहुत ट्रिकी क्वेश्चन थे। और फिजिक्स केमिस्ट्री में?
फिजिक्स ठीक था, केमिस्ट्री में भी ट्रिकी था।
अच्छा, सबसे पहले आप किसको अटेम्प्ट किए थे?
फिजिक्स।
फिर क्यों फिजिक्स से क्यों किए, मैथ को क्यों नहीं किए? कुछ लॉजिक तो।
फिजिक्स थोड़ा इजी लगा मुझे।
अच्छा, फिजिक्स आपको इजी लगा इसलिए पहले फिजिक्स। क्या आपका ड्रीम कॉलेज कौन सा है?
आईआईटी की बात करूँ तो दिल्ली।
अच्छा, सबका वो पता है, जो JEE advance का तैयारी करने उनको आईआईटी दिल्ली, आईआईटी बॉम्बे, कोई आईआईटी कॉलेज मिल जाए तो क्या उम्मीद लग रहा?
देखते हैं।
देखते हैं। चलिए, कौन सा अटेम्प्ट था ये? First, second?
First में एडवांस का फर्स्ट था और JEE mains का सेकंड था।
अच्छा, अब उस बार आप एडवांस के लिए एलिजिबल नहीं हुए थे, इस बार हुए थे।
नहीं थे, हाँ। हाँ, उम्मीद लग रहा है कि आ जाना चाहिए, कट ऑफ तो क्लियर हो जाना चाहिए।
क्या उम्मीद लग रहा? अच्छा, कट ऑफ तो क्लियर हो जाएगा।
हाँ।
अच्छा, क्वेश्चन का लेवल की बात करें, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में कौन सा इजी लगा, कौन सा हार्ड लगा आपको?
मैथ का लेवल अच्छा टफ था। हाँ, केमिस्ट्री ठीक था और फिजिक्स मॉडरेट था।
अच्छा, और फिजिक्स केमिस्ट्री का फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन कितना लगा आपको?
फार्मूला बेस सही 10 से 15% ज़्यादा फार्मूला बेस नहीं था, अधिकतर कंसेप्ट पे बेस था
अच्छा, 10 से पर और अधिकतर जो क्वेश्चन था कंसेप्ट बेस्ड था। जो बच्चे पेपर देने वाले उनको आप क्या गाइड करेंगे?
कि कंसेप्ट ज़्यादा क्लियर करने के लिए।
अच्छा, कंसेप्ट को ज़्यादा क्लियर करने के लिए।
हाँ, कंसेप्ट को डीपली समझने के लिए।
अच्छा, कितना परसेंट आप सॉल्व करके आए?
हम लगभग लगता है 100 नंबर तक का हुआ।
100 नंबर तक का हुआ, कट ऑफ पार कर जाएंगे।
हाँ, कट ऑफ हो जाना चाहिए।
अच्छा, चलिए, बेस्ट ऑफ लक, आपके जो ड्रीम कॉलेज है मिल पाए।
Thank you. Thank you.
कैसा गया पेपर?
अच्छा गया है।
क्या आपका अच्छा गया?
मेरा तो अच्छा गया
पेपर का लेवल कैसा था?
मॉडरेट था।
पेपर, जो भी था अभी का आसान था भाई, लेकिन शायद अब सेकंड पेपर टफ हो सकता है, बट जो फर्स्ट पेपर था वाज डूएबल।
हाँ, अच्छा, सेकंड पेपर टफ हो सकता है। ओके, आप क्या कहते हैं?
हाँ, अच्छा था मैं पेपर।
कौन सा आइटम था आपका?
मैं फर्स्ट मतलब ड्रॉपर था मैं हूँ।
अच्छा, ड्रॉपर थे आप।
फ्रेशर।
आप फ्रेशर थे।
हाँ,
क्या लग रहा है आपके जो ड्रीम कॉलेज में मिल जाएंगे?
भगवान देखते हैं, अपना एफर्ट्स दे रहा
अच्छा, भगवान देखते हैं आपको।
हाँ।
हूँ और क्या चाहिए, अपना एफर्ट्स पूरा दिया हूँ, बस बात खत्म, that's it.
क्या बोले? हाँ, अपना एफर्ट पूरा दे रहा हूँ ऊपर वाले पे सब कुछ।
जी जी, बिल्कुल वही है।
आपका भी वही है।
जी।
अच्छा, सबसे पहले कौन सा पोर्शन को आप अटेम्प्ट किए?
फिजिक्स था, मैं फिजिक्स स्टार्ट करता हूँ।
फिजिक्स को। आप?
मैं chemistry then physics then maths.
अच्छा, मैथ्स को अक्सर बच्चे जब मैं बात कर रहा हूँ सारे बच्चे यही बता रहे हैं मैथ्स को लास्ट में अटेम्प्ट करा, क्यों?
क्योंकि वो ज़्यादा थोड़ा सा ट्रिकी रहता, मतलब क्या कहते हैं, लेंदी पेपर रहता है ना मैथ का, इसीलिए।
अच्छा, सेम।
सेम पॉइंट है कि ट्रिकी होता है, लेंदी होता है,
पेपर लेंदी है और थोड़ा कल ज़्यादा
अच्छा,
सोचना पड़ता है उसके लिए।
सोचना पड़ता है।
तीनों सब्जेक्ट में बात करें, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में कौन सा हार्ड लगा, कौन सा इजी लगा, कौन सा मॉडरेट लगा?
इजी तो केमिस्ट्री था और हार्ड मैथ।
आप same.
same Chemistry easy और फिजिक्स वाज मॉडरेट और मैथ्स थोड़ा ट्रिकी है भाई, ट्रिकी है।
अच्छा, आपका कैसा पेपर गया?
हम मतलब अभी अगला बार देंगे 12th, हम सिर्फ देखने आए हैं कि किस तरह का यहाँ पे
Thank you.
अच्छा
सिचुएशन होता है, इसीलिए सिर्फ देखने आए थे।
अच्छा, सिर्फ देखने आए थे सिचुएशन किस तरह का होता है पेपर जो दे के आते हैं बच्चे, कैसा लगा?
जी, बहुत अच्छा लगा।
कोई आपके पेपर भी दे रहे हैं?
जी, मेरा भैया है।
कौन दे रहे हैं? अच्छा, बड़ा भाई है।
जी।
कहाँ से तैयारी कर रहे हैं आप?
मेंटर्स।
अच्छा, मेंटर से पढ़ रहे हैं। देखिए बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि देखने भी आते हैं सेंटर पे, और ये वीडियो हम लोग भी इसीलिए बनाते हैं जो नेक्स्ट ईयर बच्चे देने वाले हैं उनको पता रहे कि पेपर किस तरह का आने वाला है, किस तरह से मुझे तैयारी करना चाहिए, और जो एक्सपीरियंस बच्चे हैं उनसे जानते हैं जो पेपर दे कर आ रहे हैं, तो इन लोग को बहुत हेल्प होता है। आज ये लोग भी यही जानने आए हैं, तो कैसा हेल्पफुल लगता है?
जी।
आप लोग भी वीडियो बहुत सारा देखते होंगे रिव्यू वाला, तो कैसा लगता है?
जी। बहुत अच्छा लगता है जब मतलब बच्चा को ज़्यादा इधर उधर भटकने के काम नहीं, सिर्फ एक ही प्लेटफार्म पर सब कुछ मिल जाता है।
बहुत अच्छा। ओके चलिए, thank you. तो चलिए जानते हैं कैसा गया पेपर, कैसा गया पेपर?
अच्छा था पेपर, बहुत अच्छा था। केमिस्ट्री इजी था, मैथ्स थोड़ा टफ था और फिजिक्स भी ठीक ही था लगभग।
अच्छा अच्छा, फिजिक्स भी ठीक ही था।
हाँ।
हार्ड कौन सा लगा आपको?
मैथ्स।
सबसे इजी कौन सा लगा?
केमिस्ट्री।
केमिस्ट्री।
हाँ।
अच्छा, मम्मी है साथ में, क्या उम्मीद कर रहे हैं इस बार आंटी?
हम उम्मीद करेंगे अच्छा करे, अच्छा निकल जाए।
अच्छा निकल जाए। कहाँ से आप लोग?
हम पटना बगल से ही हैं, दीघा से।
अच्छा, पटना से हैं। कहाँ से तैयारी किए थे आप?
वीएमसी।
VMC।
हाँ।
तो क्या लगा, जैसे आप रेगुलर बेसिस पे आप टेस्ट देते होंगे और आज मेन टेस्ट दिए तो क्या डिफरेंस लगा?
मतलब ऐसे इजी लगा, मतलब टेस्ट।
अच्छा, इजी लगा।
हाँ।
जो वहाँ टेस्ट देते थे और यहाँ टेस्ट दिए, ये वाला आपको इजी लगा?
इजी लगा, हाँ।
वहाँ का पेपर थोड़ा सा हार्ड बनाया जाता है।
हाँ, थोड़ा सा लेवल इसका हाई रहता था।
अच्छा, लेवल थोड़ा सा हाई रहता है, क्योंकि यहाँ पे पेपर देने आए तो हार्ड नहीं लगे।
हाँ। हाँ, हार्ड नहीं लगा, थोड़ा ठीक था, लेवल इसका ठीक था।
जो अगले बार पेपर देने वाले हैं बच्चे, उनको आप क्या कहेंगे?
उसको क्या कहेंगे, अब अच्छे से पढ़िए और क्या।
अच्छा, सेकेंड शिफ्ट के लिए कितने एक्साइटेड है?
कुछ नहीं, ऐसे ही नॉर्मल।
अच्छा, नॉर्मल है, एज it is है, जाके पेपर देना। चलिए सेकंड शिफ्ट के बाद भी रिव्यू करेंगे कैसा गया paper. Thank you, best of luck. जैसे कि बच्चों आप लोग को भी पता है JEE advance का जो पेपर होता है दो शिफ्ट में होता है, फर्स्ट शिफ्ट और second shift. First shift paper देने के लिए बच्चे आते हैं तो सेकंड शिफ्ट के लिए तैयार हो जाते हैं। तो और बहुत सारे बच्चे अभी बता रहे थे, बहुत सारे बच्चे नहीं भी बता रहे थे, तो ज़्यादा डिस्टर्ब भी हम नहीं कर रहे थे। और बहुत सारे बच्चे से पेपर जो बात की है तो आपको इससे ये सॉल्यूशन आया है। फिजिक्स केमिस्ट्री के अपेक्षा में बात करें तो मैथ का पेपर थोड़ा हार्ड था। और देखिए सेकंड शिफ्ट में क्या बताते हैं बच्चे, सेकंड शिफ्ट में भी आके हम रिव्यू करेंगे। और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, फिर मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ।